हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। आज 21 मार्च को तीसरे शिफ्ट का सीएचएसएल का पेपर भी समाप्त हो गया है। उम्मीद करते हैं जिनका भी इस शिफ्ट में पेपर था आपका पेपर अच्छा गया हो। तीसरे शिफ्ट के लगभग रियल क्वेश्चन आ चुके हैं मेरे पास। सारे रियल क्वेश्चन देखने के लिए पूरा वीडियो एंड तक देखिएगा और साथ में वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। पहला क्वेश्चन आपसे पूछा गया था इस शिफ्ट में कि महात्मा गांधी जी जब दक्षिण अफ्रीका से वापस लौटे थे भारत देश तो उनकी उम्र उस समय कितनी थी? देखिए इंटरेस्टिंग जीके के क्वेश्चन भी पूछे जा रहे हैं इस सीएचएसएल में और काफ़ी डीप क्वेश्चन पूछा गया है ये, तो जिन्होंने अच्छे से पढ़ा होगा इसको तभी आप आंसर कर पाए होंगे। 45 वर्ष आपका बिल्कुल राइट आंसर होगा। डिटेल देखते हैं इस क्वेश्चन की एक बार। 1915 की उस 9 जनवरी की सुबह जैसे ही गांधी जी अपोलो बंदरगाह पर उतरे, इन कार्यकर्ताओं ने उनका गर्मजोशी से स्वागत किया था। गांधी जी अठारह सौ तिरानवे में दक्षिण अफ्रीका गए थे, उस समय वो 24 साल के थे, लेकिन जब वे भारत लौटे तो वो 45 साल के अनुभवी वकील बन चुके थे। तो 45 वर्ष आपका बिल्कुल राइट आंसर होगा। वीडियो को सभी लाइक करेंगे, शेयर करेंगे। अगला क्वेश्चन आया था अनुच्छेद 350 ए किससे संबंधित है। काफ़ी स्टूडेंट बोल रहे थे कि आर्टिकल 350 पूछा था, पर दोस्तों एक स्टूडेंट ने कंफर्म किया है कि अनुच्छेद 350 ए आपसे पूछा गया था, तो ये आपका भाषाई अल्पसंख्यकों से संबंधित है। तो भाषाई अल्पसंख्यक आपका राइट आंसर होगा। यह भाषाई अल्पसंख्यकों से संबंधित बच्चों को शिक्षा के प्राथमिक चरण में मातृभाषा में शिक्षा के लिए पर्याप्त सुविधाएं प्रदान करने के लिए राज्यों के प्रयत्न को एक कर्तव्य प्रदान करता है। ठीक है, आगे बढ़ जाते हैं। फिर अगला एक क्वेश्चन आया था, पुराना करंट अफेयर से पूछा था, 2019 का फीफा अंडर 20 विश्व कप किसने जीता था, ये पूछा था। एक स्टूडेंट बोल रहा था कि हाल ही में जो कतर में खेला गया है 2022 का फीफा वर्ल्ड कप जिसे अर्जेंटीना ने जीता है, लियोनेल मेसी की टीम ने, वो पूछा गया था। और एक स्टूडेंट ने बोला कि ये वाला आया था 2019 का फीफा अंडर 20। बताइएगा दोस्तों यही क्वेश्चन था क्या? अगर ये पूछा है कि 2019 का फीफा अंडर 20 विश्व कप किसने जीता, तो आपका राइट आंसर यूक्रेन हो जाएगा। यूक्रेन में अभी वॉर चल रहा है, तो ये क्वेश्चन लाजमी भी था आपका यूक्रेन से पूछा जाना। एक क्वेश्चन यहाँ पे बना है कंप्यूटर से कि ई, ई प्रोम का full form, E P ROM का फुल फॉर्म होता है erasable programmable read only memory. ठीक है, नेक्स्ट आपसे क्वेश्चन पूछा गया था, यहाँ पे एक स्टूडेंट ने कंफर्म किया है कि जो हमारी जो मेंस इंडियन हॉकी टीम ने जो टोक्यो 2020 ओलंपिक में जो समर जो ओलंपिक खेले गए थे उसमें जो, जो है ना ब्रॉन्ज मेडल जीता है, आपको पता होगा। तो उससे क्वेश्चन था, क्वेश्चन ये था कि टोक्यो ओलंपिक में भारत के लिए ब्रॉन्ज मेडल किस खेल में आया था, तो आपको मेंस हॉकी वहाँ पे आपको टिक करना था। तो ये आपका बिल्कुल एग्जैक्ट सवाल यही पूछा गया था जो इस स्टूडेंट ने भेजा है, आप देख सकते हैं एक बार। एक क्वेश्चन यहाँ पे ये पूछा गया, रिपीटेड है ये, पीछे सीएचएसएल के शिफ्टों से रिपीट हुआ है आज की शिफ्ट में। भारत में नोबेल का शांति पुरस्कार किसे मिला? तो ये कैलाश सत्यार्थी जी को मिला हुआ है। कैलाश सत्यार्थी आपका बिल्कुल राइट आंसर होगा। इस सीएचएसएल एग्जाम में ये तीसरी बार क्वेश्चन रिपीट हुआ है। अगला क्वेश्चन आया था, क्षुद्र ग्रह बेल्ट किन के मध्य से जाती है? जो क्षुद्र ग्रह जो बेल्ट है ये आपका मंगल और बृहस्पति दो ग्रहों के मध्य से जाती है, तो मंगल और बृहस्पति आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आया था, लिटिल मास्टर के उपनाम से किस क्रिकेटर को जाना जाता है? एक स्टूडेंट बोल रहा था कि मास्टर ब्लास्टर पूछा था, एक स्टूडेंट बोल रहा था कि लिटिल मास्टर पूछा जो है ना पूछा था। देखिए मैं आपको दोनों बता देता हूँ। लिटिल मास्टर अगर आपसे पूछा होगा तो आपका आंसर सुनील गावस्कर बिल्कुल करेक्ट है। अगर आपसे मास्टर ब्लास्टर पूछा होगा तब आपका आंसर होगा सचिन रमेश तेंदुलकर जी। अगला क्वेश्चन यहाँ पे ये पूछा है कि किस तत्व की कक्षा में एक परमाणु होता है। देखिए परमाणु जो है ना, एक जो है जिसमें एक ही परमाणु हो वो होता है हीलियम तत्व में। हीलियम एक ऐसा तत्व है जिसकी कक्षा में केवल एक परमाणु है, तो हीलियम आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था कि अल्लूरी सीताराम राजू को किस वर्ष गिरफ्तार किया गया था? बताना दोस्तों ये वाला क्वेश्चन आया था क्या? अगर आया था तो इसका आंसर होगा वर्ष 1924 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, कुरु सॉरी गुरु पद्म संभव से संबंधित कौन सा पर्व मनाया जाता है? इस टाइप से कुछ क्वेश्चन था, इसका करेक्ट आंसर कर लीजिए, हेमिस महोत्सव आपका बिल्कुल राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था, महाराष्ट्र में पश्चिम घाट को क्या कह कहा जो है ना, जो महाराष्ट्र में आपका जो पश्चिम घाट है उसे क्या कहते हैं? देखिए यहाँ पे ये वाला सवाल जो है वो सेकंड टाइम रिपीट हो रहा है। पहले जो पूछा गया था आपसे सीएचएसएल में, उसमें सीधा पूछा था कि पश्चिमी घाट को और किस नाम से जाना जाता है, जिसका आंसर होगा सह्याद्री पर्वत के नाम से भी पश्चिमी घाट को बोलते हैं। आज थोड़ा सा क्वेश्चन का लैंग्वेज चेंज था जिसमें महाराष्ट्र को इंक्लूड कर दिया गया कि महाराष्ट्र में पश्चिम घाट को क्या कहते हैं, पर आंसर सेम रहेगा सह्याद्री पर्वत। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, ये भी एक स्टूडेंट ने भेजा है कि एक क्वेश्चन ये था कि आपका जो वायरस से होने वाला इनमें से कौन सा रोग है, जिसमें एक मलेरिया ऑप्शन में दिया था, जो कि मेरे अकॉर्डिंग बिल्कुल आंसर सही है, क्योंकि मलेरिया जो है एक वायरस जनित रोग है। तो स्टूडेंट ने भी जो है ना कहा है कि इसने मलेरिया करके आया है, तो इसका आंसर मेरे अकॉर्डिंग सही होना चाहिए। बाकी आप बताइएगा आपने वायरस जनित वाले रोग में क्या आंसर दिया था। एक यहाँ पे स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन था जिसमें पाकिस्तान की राजधानी को गलत बताया गया था, कराची बताया गया था, उसमें हमें गलत छांटना था, जो कि कराची पाकिस्तान की राजधानी बिल्कुल गलत है। सही राजधानी क्या होगी पाकिस्तान की? इस्लामाबाद। ठीक है, एक क्वेश्चन यहाँ पे छत्तीसवें राष्ट्रीय खेल का आयोजन की कहाँ पे हुआ? तो गुजरात में हुआ। छत्तीसवें संस्करण में गुजरात ने पहली बार 2022 में राष्ट्रीय खेलों की मेजबानी की। राष्ट्रीय खेल 2022 गुजरात के छह शहरों अहमदाबाद, गांधीनगर, सूरत, वडोदरा, राजकोट और भावनगर में आयोजित किए गए। ठीक है, एक क्वेश्चन अनुच्छेद 50 से बताया दोस्तों ने, तो यहाँ पे बताया गया दोस्तों ये वाला क्वेश्चन आया था क्या? अनुच्छेद 50 अगर पूछा होगा तो इसका आंसर होगा कार्यपालिका से न्यायपालिका को पृथक करने का ये काम करता है। ठीक है, तो ये थे सीएचएसएल के क्वेश्चन। कुछ क्वेश्चन छूट गए हैं, जिनको याद है कमेंट कीजिएगा। वीडियो जिनको भी अच्छा लगा है, वीडियो को एंड करने से पहले लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करके जाइए। जय हिंद, जय।